नमस्कार किसान मित्रों, मैं राजूराम राठौड़, तहसील बिलाड़ा, जिला जोधपुर, राजस्थान से। आज आप सभी कृषक मित्रों को एक आसान, सुलभ, सस्ता, फ़सलों में असरकारक परिणाम देने वाला आवश्यक और पोषक तत्व जिसकी खेत को ज़रूरत है, हर प्रकार की, हर तरह की फ़सल के लिए ये ज़रूरी है। एक ऐसा उत्पाद जो कि आज हम समय रहते शीत ऋतु में लगने वाली फ़सल हमारे क्षेत्र में, जैसे कि सौंफ, गेहूँ, सरसों, चना, जीरा, इसमें उपयोग होने वाला उत्पाद बना रहे हैं। तो इस वीडियो में चर्चा करते हैं किसान भाइयों, जिप्सम की, जो कि एक विशेष प्रकार की मिट्टी है। जिप्सम फ़सल के लिए गंधक व चूने की पूर्ति करता है, यानी कि इसके अंदर सल्फ़र, गंधक, चूना, कैल्शियम की मात्रा पाई जाती है। इसमें जो सल्फ़र होता है वो 20 परसेंट सॉल्यूबल अवस्था में पाया जाता है। भारत में अगर देखा जाए तो जिप्सम गंधक मुख्य रूप से राजस्थान के बीकानेर, नागौर और हनुमानगढ़ में ज़्यादा होती है। यही जिप्सम राज्य सरकारें सोसाइटी के माध्यम से किसान मित्रों को जो उपलब्ध कराती है। ये वही जिप्सम है जो आप इस बर्तन के अंदर देख पा रहे हैं। ये एक विशेष प्रकार की मिट्टी है और इस मिट्टी को मिलाने से कोई, इसको अपने खेत में मिलाने से कोई दूसरा दुष्परिणाम नहीं होता। जहाँ जिस भूमि का, जिस मिट्टी का, जिस खेत का पीएच मान 8.5 से अधिक हो और भूमि क्षारीय हो तो इसके डालने से भूमि का पीएच मान कम हो जाता है और मिट्टी की उपजाऊपन क्षमता बढ़ जाती है। जिप्सम में गंधक के साथ साथ सॉल्यूबल अवस्था में कैल्शियम भी होता है, जो फ़सल के लिए एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाता है, जो कि फ़सल में वृद्धि और फ़सल का विकास करता है। आज आप देख रहे हैं ये जो रेत मैं आपको दिखा रहा हूँ, यह राजस्थान के नागौर ज़िले से मंगवाई गई सल्फ़र गंधक कैल्शियम वाली मिट्टी है। इस मिट्टी को किसान भाई अक्सर क्या करते हैं, जिस का खेत क्षारीय है और पानी का पीएच 8.5 से ज़्यादा है या इसके समकक्ष है तो मिट्टी में उपजाऊपन क्षमता कम हो जाती है। उस क्षेत्र में दलहनी फ़सलें कम होने लगती है, जीरे की फ़सल का उत्पादन नगण्य हो जाता है। तो ज़्यादा मात्रा में ये सल्फ़र, ये गंधक पाउडर न डाल के एक छोटे से माध्यम से इसको, जो छोटे किसान हैं, जो मध्यम वर्गीय किसान हैं, वो इसको कैसे बनाए कम खर्चे में और इसको कैसे प्रयोग करे और इसको खेत में कैसे दे, ये विधि आज इस वीडियो में है। आप देख रहे हैं दो कट्टे 50-50 किलो के, पर आज हम बना रहे हैं एक छोटे से खेत में आप सभी को प्रयोग के लिए बता रहे हैं। हमने वैसे बहुत बड़ी मात्रा में इसको बनाया है, लेकिन आपको छोटे से प्रयोग के माध्यम से बताने का प्रयास कर रहे हैं कि आप भी इस तरह गंधक का पाउडर घर पे बनाएँ, जिसकी हर फ़सल को ज़रूरत होती है। अगर ज़मीन क्षारीय हो चुकी कितनी भी, तो इस पाउडर को प्रति एक एकड़ में अगर 100 किलो से 150 किलो अगर डाल दी जाए तो ज़मीन थोड़ी सी मुलायम हो जाती है, जो मिट्टी बंद जाती है, मिट्टी कठोर हो जाती है, वो खुल जाती है इसके डालने से। तो इस बकेट के अंदर आप देख रहे हैं वेस्ट डीकम्पोजर है, ये आप वेस्ट डीकम्पोजर देख रहे हैं और ये जिप्सम पाउडर है। अब इसको आज हम बनाने जा रहे हैं 50 लीटर के इस बैरल में। तो किसान भाई, आप इसको लिक्विड फॉर्म में भी दे सकते हैं। लिक्विड फॉर्म में बनाने के लिए आपको बस मिट्टी को उठाना है, वेस्ट डीकम्पोजर लेना है, एक ऐसा ड्रम लेना है। ये ड्रम लेने के बाद देखिए, मैं आपको बता दूं, इसके नीचे टोंटी लगाई गई है, टोंटी के नीचे एक ऐसी पाइप जोड़ दी गई है। ये पाइप यहाँ जोड़ के, जैसे ये पाइप यहाँ जोड़ दी गई है, अगर अपन इसके अंदर, अब हम इसके अंदर डालेंगे, इसके अंदर पहले से जो वेस्ट डीकम्पोजर थोड़े दिनों पहले भर के रखा गया है, इसके अंदर फिल्टर बनाया गया। मैं आपको फिल्टर कैसा है थोड़ा दिखा दूं, बैरल को आड़ा करके, अगर दिख जाए तो अच्छी बात, नहीं दिख पा रहा है क्योंकि वेस्ट डीकम्पोजर की परत इसके ऊपर जम गई है। मैं आपको दिखा दूं, बता दूं बाहर की साइड से, ये टोंटी के नीचे नीचे यहाँ तक बड़े बड़े मध्यम 100 ग्राम, 200 ग्राम, 150 ग्राम के पत्थर यहाँ भरे गए हैं। यहाँ इसके ऊपर थोड़ी और मोटी बजरी यानी कि नदी की रेत भरी गई है छान कर। यहाँ तक भरी गई है रेत नदी की और बारीक थोड़ी छान कर। इसके ऊपर यहाँ तक भरा गया है रेत, वो भी नदी का, वो भी छान कर, एकदम जो बारीक डस्ट निकला उसको छान कर अलग कर दिया गया। अब ये यहाँ तक भरने के बाद यह फिल्टर बन गया है। अगर ये काम करेगा तो कैसे करेगा थोड़ा दिखा देते हैं। अब जैसे यहाँ से मैं टोंटी चालू करता हूँ, यहाँ से देखिए मैं इस टोंटी को खोल रहा हूँ। अब ये यहाँ से पानी आपको यहाँ दिखेगा, जैसे ये आ रहा है, ये रेत के अंदर से इस बैरल के अंदर डाली गई नदी की छान कर अलग अलग परत बनाकर उसमें से छन के आ रहा है ताकि बाद में आपको बार बार इसको छानने की आवश्यकता न हो। अगर आप इसको ड्रिप में देना चाहे तो भी दे सकते हैं, स्प्रे करना चाहे तो भी दे सकते हैं। अगर इसी घोल को छान कर अगर आप खेत में देना चाहें तो इस तरह लगाकर टंकियों में, इस टंकियों में आवश्यकता अनुसार एक एकड़ के हिसाब से आप 10 से 15 लीटर 20 लीटर इसको बहा सकते हैं। एक ऐसा, एक आसान, एक छोटा माध्यम हमने आपको दिखाया। इसको हमने और भी भारी मात्रा में बनाया। उन छोटे किसानों के लिए वीडियो हमने तैयार किया ताकि उनको बनाने में, समझने में, खेत में इसको उपयोग करने में दिक्कत न हो। किसान साथियों, और भी हम आपको वेस्ट डीकम्पोजर के आधारित प्राकृतिक उत्पादों से जैविक खेती को कैसे करें, कैसे अपना उत्पादन बढ़ाएँ, कैसे अपना रसायन का खर्चा कम करें, इस वीडियो को देखकर वो रासायनिक खेती करने वाले किसान भी इस तरह छोटे से प्रयोग को अपनाकर उपयोग करके अपने खेत में आवश्यक फसल उपयोगी न्यूट्रिएंट, माइक्रोन्यूट्रिएंट, पोषक तत्व फसल को दे सकते हैं। अब इस 50 किलो को हम हमारे क्षेत्र में, खेत में जो शीत ऋतु में फसल लगाएँगे, अभी एक महीना शीत ऋतु की फसल लगने में बाकी है, समय रहते हमने इस उत्पाद को बना लिया। 21 दिन तक इसको रखेंगे। इस दिन 21 दिन के बाद इसके सारे अवयव जो भी इस मिट्टी के अंदर गंधक, कैल्शियम यानी चूना के जो गुण धर्म हैं वो इसके अंदर आ जाएँगे। फिर इसको हम इस नली के द्वारा, जैसे ये पानी आता आप देख रहे हैं, फिर जैसे ये बाल्टी है, इस एक छोटी सी बकेट यहाँ हम लगा देंगे। लगाने के बाद इसको हम खेत में फसल के ऊपर जब आवश्यकता होगी स्प्रे करेंगे। ज़मीन में सिंचाई के साथ प्रति एकड़ 1000 लीटर वेस्ट डीकम्पोजर के साथ इसको, जिसका मिट्टी का पीएच 8.5 से ज़्यादा वह इसके समकक्ष है, जिस खेत की ज़मीन क्षारीय हो चुकी है उसमें आप इस तरह 50 लीटर के बने बैरल के द्वारा निकाले गए अर्क को आप 50 लीटर दे सकते हैं। इसको आप कई बार उपयोग कर सकते हैं जब तक कि मिट्टी का एक एक अणु इसके अंदर घुल के मिश्रित न हो जाए। वेस्ट डीकम्पोजर का जब आप यहाँ टोटी के माध्यम से निकालते हो उसका रंग अलग न हो जाए, तब तक ये उपयोगी है। ये प्राकृतिक उत्पाद कभी खराब न होने वाला, कभी एक्सपायरी डेट न होने वाला एक आसान, सरल, सस्ता, सुलभ माध्यम हमने आपको बताया। आशा करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा।
ज़रूर आप सभी किसान साथी ज़्यादा से ज़्यादा वेस्ट डीकम्पोजर का ही उपयोग करें। किसानों को आत्मनिर्भर, आत्मस्वावलंबी करने का एक ही माध्यम केवल वेस्ट डीकम्पोजर। अधिक जानकारी प्राप्त करने के लिए आप हमसे जुड़े रह सकते हैं। हमारा WhatsApp number nine four six one six nine one nine double four. जी किसान साथियों, आप ज़्यादा से ज़्यादा व्हाट्सएप करें। आपको जीरे की खेती में उपयोग आने वाले आवश्यक पोषक तत्व, जीरे की हर एक समस्या का समाधान हम आपको देने का प्रयास करेंगे। धन्यवाद।